नमस्कार दोस्तों, gate mantra में स्वागत है आपका। चलिए तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Simplex method, ठीक है। इससे पहले हम Linear programming स्टार्ट कर चुके थे। Linear programming में हमने इसके जो बेसिक क्वेश्चंस थे और जो ग्राफिकल मेथड था वो भी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। आगे हम बात कर रहे हैं Simplex method की। तो Simplex method यदि GATE पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस कम होते हैं, ठीक है। लेकिन मे बी अभी एम एस क्यू आ गए हैं GATE2021 से, तो एम एस क्यू में क्या हो सकता है कि वो आपको कुछ दो तीन, अ, पैरामीटर या दो तीन लाइन का कुछ क्वेश्चन दे दे और उसमें से पूछ ले कि भाई इसमें से कौन से होंगे या जो भी उसकी कंडीशंस होती हैं, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो दो तीन जगह से क्वेश्चन बनता है, जैसे रिप्लेसमेंट रेशियो से क्वेश्चन बनता है कई बार। तो मे बी मतलब यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस कम हैं, फिर भी आप इसको पढ़ें, ठीक है, समझें। लेकिन यदि आप IAS के लिए पढ़ रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके मेंस में क्वेश्चन यहाँ से बनने वाला है, ठीक है। तो उसके लिए आप यदि मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो Simplex method आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और यदि आप GATE के लिए भी पढ़ रहे हैं तो भी इंपॉर्टेंट है, पर उस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब आपको एकदम, अ, न्यूमेरिकल यहाँ से आ जाए ऐसा नहीं होगा, ठीक है, कि इससे इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल ही पूछ ले वो पूरा पूरा, ठीक है, क्योंकि ये लेंदी प्रोसीजर है थोड़ा यहाँ पर, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है। तो now we discuss about the Simplex method, ठीक है। चलिए क्या होता है ये समझते पहले तो एक चीज़ समझ लो कि यहाँ पर जो भी हम काम कर रहे हैं वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर में करेंगे। तो वैसे linear programming step by step procedure ही है पूरा, जितना भी हम इसके बाद ट्रांसपोर्टेशन भी लेंगे, असाइनमेंट भी लेंगे, तो वहाँ पर भी क्या कर रहे हैं, कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है, दैट्स इट, ठीक है। In which we proceed the systematic manner from an initial feasible solution with an improve upon the initial solution, ठीक है। आप मतलब जो भी इनिशियल सॉल्यूशन है उसको फिजिबल सॉल्यूशन मतलब एक ऑप्टिमम पर सॉल्यूशन पर लेके जाएंगे, ठीक है। Until, uh, the certain in the number of steps we reach the optimal solution. This method is checked by the corner points, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम एक चीज़ ये इंपॉर्टेंट है कि ये मेथड भी कॉर्नर पॉइंट्स के लिए भी क्या है, फिजिबल है, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखिएगा कि this method is also check the corner points of feasible region, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव बन सकता है, but in the multi dimensions depending upon the variable. Clear है। चलिए आगे बात करते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म की यदि हम बात करें तो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है सिंप्लेक्स का, वही जो हमने इससे पहले Linear programming मतलब ग्राफिकल मेथड में देखा वही का वही है। तो all the resources value of the given constraint should be non negative, ठीक है, मतलब वो नॉन नेगेटिव होना चाहिए, मतलब इस तरह से यदि है तो उसको हम क्या करेंगे, इस फॉर्म में चेंज करेंगे, ठीक है। क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है, less than or equals to minus forty eight है, ठीक है। तो इस माइनस फोर्टी एट को हटाने पर ये बनेगा, ऑब्वियस है, ये तो सबको आता है, बेसिक मैथमेटिक्स है, ठीक है। आगे बात करें हम तो ऑल द दिस, देखो पहला अपन स्टेप समझ लिया कि सबको मुझे क्या करना है, नॉन नेगेटिव। आगे बात करें तो अगला चीज़ क्या बात कर रहे हैं कि all the inequalities of the given constraint should be converted into the equalities. तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, इनइक्वलिटी को इक्वलिटी में चेंज करना है, ठीक है। अब एक होता है स्लैक, दूसरा होता है सरप्लस। तो स्लैक कब लगेगा? जब ये less than or equal to इस तरह का साइन लगा हो तो आप क्या बोलेंगे उसको? स्लैक वेरिएबल, मतलब प्लस साइन लगा के आप उसको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, ठीक है, प्लस एस वन, ठीक है, दैट इज स्लैक वेरिएबल, ठीक है। लेकिन यदि ग्रेटर देन इक्वल टू इस तरह का साइन लगा हुआ है, जैसे यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, तो उस केस में आप क्या कर देंगे, माइनस ऑफ एस टू, उसको क्या बोलेंगे हम, सरप्लस वेरिएबल। क्लियर है? तो यहाँ पर केवल इतनी बात समझने की है कि यदि भैया देखो यहाँ पर क्या है, ये वाला साइन है, मतलब क्या हो गया कि इसमें कुछ जोड़ना पड़ेगा तब वो इक्वल होगा, ठीक है, और इस तरह का साइन है मतलब इसमें कुछ घटाना पड़ेगा तब उसके इक्वल होगा, ठीक है। तो जोड़ना पड़ेगा तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, स्लैक, और घटाना पड़ेगा तो उसको क्या बोल रहे हैं, surplus. Are you getting this? चलिए, तो यहाँ तक ये जो मैंने दो रूल बताए इनको ध्यान से समझिएगा। आगे बात करते हैं third rule, each of the decision variable for the constraint and objective function should be non negative and linear. सबके सब कैसे होना चाहिए, नॉन नेगेटिव और लीनियर होना चाहिए, ठीक है। तो एमएसक्यू में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि ये तीनों आपको दे दे और पूछ ले कौन कौन से सही हैं, या दो सही दे दे तीसरा गलत दे दे, ठीक है। अगली बात करें तो z इक्वल टू क्या, z equal to c one x one plus c two x two plus c three x three plus c four x four and c n x n, ठीक है। तो ये अपना as it is graphical method में जैसे हमने समझा था कि ये हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया, ठीक है। इसी तरह से ये हमारे क्या हो गए, कंस्ट्रेंट हो गए, क्लियर है। तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन तो गिवन होगा, कंस्ट्रेंट गिवन होगा, उसकी हेल्प से हम क्या ये भी बोलते हैं कि भाई एक्स आई जे जो है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर यदि मैं बोलता हूँ कि एन नंबर ऑफ वेरिएबल क्या है, ग्रेटर देन है किसके, इक्वलिटी कंस्ट्रेंट के होना चाहिए, ठीक है। ये चौथी बात बोली उसने कि भैया जो मेरे वेरिएबल हैं वो इक्वलिटी कंस्ट्रेंट से क्या होना चाहिए, ज़्यादा, ठीक है। फिर हम आगे बात करते हैं, अच्छा इसमें फिर दो कंडीशन बनती है कि एन यदि एम के इक्वल हो जाए, मतलब तो उस केस में हमारा क्या मिलेगा, बेसिक वेरिएबल जो सॉल्यूशन मिलेगा उसको सॉल्यूशन को हम बोलते हैं बेसिक सॉल्यूशन, और उस केस में हम बोलते हैं कि x j is greater than equal to zero, तो उस सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन, ठीक है। यदि n minus m equal to zero हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन बेसिक वेरिएबल, ठीक है। तो यहाँ से भी ये क्वेश्चन बन सकता है कि यदि n जो है वो m के इक्वल हो तो उसको हम क्या बोलेंगे, बेसिक वेरिएबल बोलेंगे, उसका सॉल्यूशन क्या मिलेगा, बेसिक सॉल्यूशन मिलेगा, या उसी को हम बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। लेकिन यदि n minus m equal to zero हो तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि यदि इस तरह की आपको वैल्यूज़ पुट करना पड़े या इस कंडीशन में पुट करना पड़े तो आप उस केस में आपको क्या मिलेगा, वो जो मिलेगा वो क्या है आपका नॉन बेसिक वेरिएबल, क्लियर है। आगे बात करते हैं, if there are m equalities, ठीक है, वही चीज़ जो मैंने पहले समझाई, constraint and n number of variable है, तो एन ग्रेटर देन यदि एम है तो हम उसमें पुट करेंगे एन माइनस एम वेरिएबल और उसको इक्वल टू जीरो पुट कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा, नॉन बेसिक वेरिएबल, जैसे मैंने पहले बोला।
And solve the remaining m basic variable, और जो बाकी के बचे हैं उनको सॉल्व कर लेंगे। And to give the basic solution, ठीक है, और यहाँ से हमने को क्या मिलेगा, बेसिक सॉल्यूशन मिलेगा। This step reduce the number of alternate solution whose maximum limit is given by, तो ये यहाँ से उसकी मैक्सिमम लिमिट हमको इस तरह से मिलेगी। कैसे मिलेगी, ऐसे मिलेगी, ठीक है। मतलब N C M equal to factorial N upon factorial M factorial N minus M. ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक दो बार क्वेश्चन पूछे हुए हैं IAS में, ठीक है। GATE में हाँ आ सकता है, ठीक है, कि आपको ये पूछ ले कि भाई इसके जो भी सॉल्यूशन बनेंगे वो कितने बनेंगे, कितने अल्टरनेट ऑप्टिमम सॉल्यूशन बन सकते हैं। क्लियर है। आगे बात करते हैं तो लेट से कि Example दिया है कि भैया मेरे पास क्या है, ये X one X two X three मेरे पास क्या हो गए, वेरिएबल हो गए, और एम क्या है यदि मेरे पास नंबर ऑफ फंडामेंटल वेरिएबल है तो क्या हो जाएगा एम फाइव सी थ्री, तो एन फाइव सी थ्री में अरेंज करेंगे तो फाइव सी थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, दिस, मतलब टेन आएगा, ठीक है। ये तो सबको आता है निकालते हुए। एक problem लेते हैं यहाँ पर, उस problem से ही हम Simplex method को समझते हैं, ठीक है। तो problem गिवन है हमको कि भैया जेड जो है forty x one plus thirty five x two, तो इसको इसने हमने चेंज किया तो आपने क्या लिखा उसको forty x one plus thirty five x two equals to zero into S one plus zero into S two, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों ही मैंने क्या ले लिए सरप्लस, ठीक है। अब आगे समझो तो ये रॉ मटेरियल का कंस्ट्रेंट है two x one plus three x two less than or equal to, ठीक है। और यहाँ पर भी क्या लेबर के आवर्स का कंस्ट्रेंट दिया हुआ है four x one plus three x two less than or equal to, ठीक है। तो जब भी इस तरह का कंस्ट्रेंट आता है तो आपने समझा था कि यदि इस तरह का कंस्ट्रेंट आता है तो क्या लगाते हैं आप, प्लस, यदि इस तरह का कंस्ट्रेंट होता तो क्या लगाते हैं, माइनस, ठीक है। बस इतना ही ध्यान रखो। अब क्या स्लैक और क्या सरप्लस उसको छोड़ो, ठीक है, उसमें फिर कंफ्यूज होते रहोगे कि ये स्लैक या सरप्लस, ठीक है। तो वैसे ही हम इसको जब भी इस तरह का होता है तो क्या बोलते हैं, स्लैक बोलते हैं, ठीक है। और इस तरह का होता है तो उसको क्या बोलते हैं, सरप्लस बोलते हैं, ठीक है। पर लेकिन उसको भी मत याद रखो आप, तो बस या ये याद रखो कि भाई ये है तो आपको क्या लगेगा, प्लस, और ये है तो क्या लगेगा, माइनस, ठीक है। बस इतनी बात ध्यान रखना है, ठीक है। तो दोनों कंस्ट्रेंट को मैंने इक्विलिटी इनइक्वलिटीज़ को इक्वलिटीज़ में चेंज किया तो क्या आ गया, plus S one plus S two, ठीक है। इसमें प्लस एस वन लगा दिया, दूसरे में प्लस एस टू लगा दिया। एन कितने हैं, चार, ठीक है। देखो वन टू थ्री फोर, यहाँ पर देखो ये दो, ठीक है, और ऊपर वाले दो, और यहाँ पर एम कितने हैं, एक्स वन एक्स टू, आपके दो वेरिएबल हो गए, तो N minus M equal to कितना आ गया, टू आ गया। क्लियर है। तो यहाँ से जो है ये क्या है, जीरो के इक्वल नहीं आया। इसका मतलब क्या हो गया कि हमको यहाँ से नॉन बेसिक वेरिएबल है ये, मतलब अपने को एक्स वन एक्स टू को अभी क्या मान के चलना पड़ेगा, ओरिजिन से मान के चलना पड़ेगा। तो ये मेरा फर्स्ट फिजिबल सॉल्यूशन निकाल लिया, जब मैंने एक्स वन एक्स टू को क्या पुट कर दिया, जीरो, तो एस वन और एस टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्सटी और नाइन्टी सिक्स। पुट करके देखो पिछले वाले इक्वेशन में, ठीक है। तो पुट करके देखोगे तो आपका एस वन और एस टू का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं अब देखो ये जो मैंने यहाँ पर बनाया है, ठीक है, इसको बड़ा ध्यान से समझना क्योंकि यही बेसिक है और कुछ भी नहीं। मतलब ये टेबल आ गया मतलब आप Simplex method में महारथी हो गए, ठीक है। चलो तो अभी ये प्रॉफिट कोफिशिएंट को तो छोड़ो, अभी इससे ही बात करते हैं। तो बेसिस की बात करें तो बेसिस मेरे क्या है, एस वन है और एस टू है, क्योंकि यही तो मैंने ऐड किए हैं, ठीक है। यदि मे बी यदि माइनस होते तो माइनस साइन के साथ लिखते हैं। फिर एक्स वन लिखेंगे, फिर एक्स टू लिखेंगे, देन अगेन एस वन और एस टू लिखेंगे, ठीक है। तो देखो पहले आपको सीधी बात करें तो basis X one, X two, S one, S two और करंट सॉल्यूशन बी आई, बस इतना लिखना है अभी, ठीक है। सबसे पहले स्टेप में क्या लिखें, basis X one X two, मेरे साथ साथ करते चलने चाहूँ तो एस वन और एस टू, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। अब देखो बेसिस क्या है इसका, दोनों में हमने एस वन और एस टू ऐड किया है तो ये जो आ गया यहाँ पे, ये समझ आ गया। अब जो आपका इक्वेशन है वो इक्वेशन की वैल्यूज़ को उठा के मैंने यहाँ पुट किया। देखो पहला इक्वेशन में था two X one plus three X two, तो यहाँ पर मैंने एक्स वन, देखो इक्वेशन, हाँ टू एक्स वन ये रहा, two X one three X two, तो यही रखा है। दूसरे में नीचे क्या रख दूंगा, four X one plus three X two, ठीक है। तो इन्हीं वैल्यूज़ को उठाकर मैंने क्या किया है, यहाँ पर पुट किया है, ठीक है। आगे स्टेप में यहाँ पे पुट किया है, ठीक है। तो ये मैंने टू और थ्री कहाँ से लिखे, पिछले वाले इक्वेशन से, ठीक है। उसमें एस वन था तो एस वन यहाँ पर वन आ गया, एस टू कुछ नहीं था तो जीरो आ गया, और बी आई कितना था सिक्सटी। ये आ गया समझ में आपको। आगे अब दूसरी इक्वेशन से ले रहा हूँ मैं, दूसरी इक्वेशन में आ गया मेरा four X one plus three X two लिखा था तो four as it is, X one की जगह फोर आ गया, एक्स वन के लाइन में फोर आ गया, एक्स टू की लाइन में थ्री आ गया, ये भी आ गया होगा समझ में। एस वन इसमें नहीं था, एस टू था तो S two S one zero हो गया, एस टू वन आ गया, और बी आई की वैल्यू कितनी है नाइन्टी सिक्स। यहाँ तक आपने केवल जो आपको क्वेश्चन में दिया था वहीं से टेबल बनाया, कुछ भी अभी एक्स्ट्रा अपन ने नहीं सोचा। अब आगे बात करते हैं, अब मैं बात करता हूँ प्रॉफिट कोफिशिएंट की। तो प्रॉफिट कोफिशिएंट फोर्टी और थर्टी फाइव ये कहाँ से आया, ठीक है, पहले समझ लो कि कहाँ से आया। तो ये आया मेरा जो भी ऑब्जेक्टिव फंक्शन था वहाँ से, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन था forty X one plus thirty five X two equal to zero S one plus zero S two, ठीक है। तो ये यहाँ से उठ के आ रहा है, समझे। तो ये आ गया मेरा फोर्टी और ये आ गया मेरा थर्टी फाइव और ये आ गया मेरा जीरो और ये अभी आ गया जीरो, ठीक है। आगे समझो, अब आगे समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो यहाँ पर जेड जे की बात कर रहा है, तो जेड जे क्या होता है पहले ये समझ लो। तो इसको समझने से पहले आपको ई आई समझना पड़ेगा। तो ये मेरा प्रॉफिट कॉफिशिएंट है, तो प्रॉफिट कॉफिशिएंट में एस वन और एस टू क्या है, दोनों जीरो हैं, तो ये मैंने एज इट इज़ दोनों की वैल्यू उठा के पुट कर दी, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, फिर जेड जे की वैल्यू पुट करी तो जेड जे क्या है, delta I E I by minus A I J, ठीक है। तो देखो हमने क्या बोला, तो ये सारी जो वैल्यू है जेड जे की वो क्या आ गई, जीरो एज इट इज़, ठीक है। फिर delta of J, delta of J क्या है, सी जे ये वाला वैल्यू माइनस जेड जे ये आ गया, फोर्टी माइनस जीरो कितना आ गया फोर्टी, थर्टी फाइव माइनस जीरो कितना आ गया थर्टी फाइव, और ये zero minus zero zero minus zero, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज एज इट इज़ आ गई। अब आगे समझो, आगे क्या समझना है कि आपको पहले की कॉलम सिलेक्ट करना है। तो की कॉलम सिलेक्ट करना है मतलब जहाँ पर आपका डेल्टा जे का वैल्यू क्या आ जाए मैक्सिमम, वो आपका क्या कहलाएगा, की कॉलम। यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है कि डेल्टा जे, ठीक है, की वैल्यू जहाँ पर मैक्सिमम हो वहाँ पर उस कॉलम को क्या बोलते हैं, उस कॉलम को हम क्या बोलते हैं, की कॉलम, ठीक है। अब समझो, तो ये की कॉलम आ गया। अब की कॉलम में ये मेरा की कॉलम हो गया पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये मेरा की कॉलम हो गया, ये बात समझ में आ गई आपको। अब समझो, तो अब मैं निकाल रहा हूँ रिप्लेसमेंट रेशो। अब इस पर अब निकलेगा रिप्लेसमेंट रेशो। रिप्लेसमेंट रेशो क्या होता है, theta I equal to B I. B I क्या है, ये रहा ए आई जे। मैं ए आई जे मतलब ए आई जे कौन सा, की कॉलम का ए आई जे, ठीक है। तो की कॉलम ये रहा, तो सिक्सटी डिवाइडेड बाई टू कितना आ जाएगा, थर्टी। इसी तरह से नाइन्टी सिक्स डिवाइडेड बाई फोर कितना आ जाएगा, दिस, ठीक है। तो ये जो आया ये किसकी हेल्प से आया आपका, की कॉलम की हेल्प से, ठीक है। और इस की कॉलम में मैक्सिमम कौन सा है, ये फोर है, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, की रो, ठीक है। इन दोनों में जो मिनिमम है वो मेरा क्या कहलाएगा, की रो। ये बात समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई। तो थीटा आई जहाँ पर मिनिमम मिलेगा वो मेरा की रो हो जाएगा, और जहाँ ये कॉलम में मैक्सिमम मिलेगा वो मेरा की कॉलम हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई। तो यहाँ से भी आपका एमएसक्यू बन सकता है। अब यही यहाँ पर स्टेप्स लिखी हुई है सारी। तो calculate delta J, the difference of delta J equals to C J minus Z J rho and it is term as the net evolution rho, ठीक है, या नेट अपॉर्चुनिटी रो भी उसको बोलते हैं। The value of delta J rho give the amount increase और decrease in the objective function, ठीक है, and that would occurs it if the one unit represent the column head is brought into the current solution, ठीक है। मतलब अपन उसमें वन यूनिट रिप्रेजेंट क्या कर रहा है, उसका कॉलम हेड को रिप्रेजेंट कर रहा है, is brought into the current solution. लेकिन आगे बात कर रहा है कि simplex table indicate the current solution of the optimum when all the value of delta J rho are कैसी होना चाहिए, या तो नेगेटिव मिलेगा या पॉजिटिव। तो नेगेटिव होगा मतलब या जीरो होगा, उसका मतलब क्या है, Linear programming किसके लिए है, मैक्सिमाइजेशन के लिए। और यदि हमको पॉजिटिव या जीरो मिलता है तो उस केस में हम Linear programming क्या बोलेंगे, मिनिमाइजेशन। अब जो करंट सॉल्यूशन अपन या करंट problem जो देख रहे हैं फॉर मैक्सिमाइजेशन है, क्यों, क्योंकि इसमें हाईएस्ट पॉजिटिव वैल्यू मिला है अपने को, कौन से काय में है, की कॉलम में, ठीक है। तो यह भी पॉजिटिव वैल्यू है, इसलिए आप क्या बोलेंगे कि कौन, किस तरह का problem है आपका, किस तरह का problem है आपका, मैक्सिमाइजेशन वाला, ठीक है। ओ वन मिनट, हाँ ठीक है। तो पॉजिटिव है मतलब minimization, sorry, highest positive value and select the column of with variable column head incoming the variable, ठीक है। तो वहाँ से हम उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो called key column with the variable in column head as a incoming variable, तो उसको हम क्या बोलते हैं, की कॉलम बोल देते हैं। आगे बात करते हैं, now we divide the B I J, मतलब समझा है कि रिप्लेसमेंट रेशो की बात कर रहा है। बी आई जे या बी आई को हम ए आई जे से डिवाइड करते हैं तो हमको क्या मिलता है, रिप्लेसमेंट कॉलम मिलता है। In this column we select the minimum positive value, और यहाँ हम मिनिमम जिस रो में मिलेगा उस रो को हम क्या बोलते हैं, की रो, की रो बोलते हैं, ठीक है। And variable in row is outgoing variable, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। The element of intersection of the key row and key column is termed as key elements, ठीक है। तो वो हमारा क्या कहलाता है, की एलिमेंट। देखो यहाँ पर जो ये फोर है वो फोर मेरा क्या है, की एलिमेंट। देखो क्योंकि ये मेरा क्या है, की रो, ये मेरा क्या है, की कॉलम, इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट कौन सा है, ये वाला, ठीक है। तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, key element. Are you getting this? चलिए तो यहाँ से आपको ये चीज़ समझ में आई कि भैया की एलिमेंट आपको किसको लेना है, ठीक है। तो now we divide the B I J, तो ये तो पढ़ लिया अपन। आगे बात करें, स्टेप्स बात कर रहा है तो वही key element is converted to unity. तो की एलिमेंट को आपको किस में कन्वर्ट करना है, अब आगे की स्टेप्स में यूनिटी में कन्वर्ट करना है। तो ऐसा मतलब फोर है अपना, तो फोर से पूरे को उसको क्या कर दूं मैं, वन लेके आना है, मतलब फोर से डिवाइड कर दूं, ठीक है। By multiplying or dividing the key row of a column, multiplying the factor all the elements in the key column, ठीक है। तो सारे जो एलिमेंट्स है की कॉलम के उनको सबको आ, उनको जीरो बनाना है। Are made to zero except element which will be unity, मतलब केवल जिसको वन बनाना है उसको छोड़ के बाकी सबको जीरो बनाना है। This is done by adding and subtracting the proper multiples of the key row and other row rows of column, ठीक है। मतलब सारे जो भी हैं उनको बाकी को जीरो बनाना है। In the new table outgoing variable replacing by the incoming variable. कैसे होता है उसको थ्योरी को छोड़ो। आप देखो यहाँ, देखो एज इट इज़ मैंने यहाँ पर भी टेबल बनाया, क्या था अपना table, basis X one X two S one S two B I J, ठीक है। और आप इसके आगे एक रिप्लेसमेंट रेशो भी लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें तो देखो कर क्या रहे हैं हम, तो इस फोर को अल्टीमेटली आपको क्या करना है, वन बनाना है, ठीक है। तो क्या करना है आपको, तो ये मैंने लिखा एस वन एस टू, तो यहाँ पर वही two three one zero sixty आ गया एज इट इज़, और ये आपका थ्री फोर आ गया, थ्री आ गया, जीरो आ गया, वन और नाइन्टी सिक्स। तो मैंने पिछला का पिछला जो है उसी को यहाँ पर उठा के पुट कर दिया। अब जो आर टू है, मतलब ये वाला जो पूरा रो है, इस रो को आपको किससे, फोर से डिवाइड करना है, क्योंकि की कॉलम को या की एलिमेंट को आपको क्या करना है, यूनिटी बनाना है। तो देखो करके देखो क्या होता है। तो रिप्लेस S two by S two को एक्स वन से रिप्लेस भी कर देंगे। देखते हैं, पहले तो इसको यूनिटी बनाए तो सब पूरी रो को मैं किससे डिवाइड कर दूँ, फोर से, ठीक है। तो ये मैंने क्या किया, फोर से डिवाइड किया तो थ्री बाय फोर हो गया, ये तो जीरो ही है, ये हो गया वन बाय फोर, और ये नाइन्टी सिक्स को फोर से डिवाइड किया तो मेरा कितना आ गया ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसी तरह से ये मेरा बेसिस चेंज हो गया, तो ये यहाँ पर एस टू को किससे रिप्लेस कर दिया मैंने, एक्स वन से। ये आई बात समझ में। तो ये मेरे लिए आ गया है ना। अभी सेकंड फिजिबल सॉल्यूशन पे नहीं जा रहे अपन, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है आपको, तो एज it is आपको फिर क्या करना होगा कि आपको आ, की रो की कॉलम फाइंड आउट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको की रो की कॉलम की बात करें तो आपके लिए की रो की कॉलम क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका जो की रो की कॉलम या जो की एलिमेंट है यहाँ पर ये बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर ये ई आई निकाला आपने और ये आ गया आपका ई आई आ, ए, जीरो आ गया और सेकंड में क्या आ गया फोर्टी, क्लियर है। अब समझो तो सेकंड फिजिबल सॉल्यूशन निकाला अपन ने। सेकंड फिजिबल सॉल्यूशन में आ, हमको क्या मिला, एक्स वन की वैल्यू मिल गई ट्वेंटी फोर और एक्स टू की वैल्यू मिल गई जीरो, ये वाली, ठीक है, ठीक है, हाँ। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो फिर यहाँ से हमने z की वैल्यू निकाल ली, z कितना आ गया नाइन सिक्सटी। इसी तरह से एस वन की वैल्यू निकाल ली ट्वेल्व, एस टू आ गया मेरा जीरो। आगे बात करें तो आगे फिर वही सारी जो वैल्यूज़ हमने निकाली है वो निकाल ली इसने यहाँ पर कि C J forty thirty five zero ये ये, ठीक है। इसी तरह से डेल्टा जे और ये आ गया। तो यहाँ पर देखो ये आपका की कॉलम बन जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव है और इससे ही आपने इसका की रो डिसाइड कर लिया और की रो को फिर क्या कर दिया twenty four by three by four twelve by thirty two, ठीक है, मतलब थ्री बाई टू इससे कर सॉल्व किया तो सॉल्व करने पर ये आपका जो ये बन रहा है ये इससे आया है, क्लियर है, ठीक है। चलिए तो आगे बात करें हम, तो now make the key element is three by two, तो इसको अब यूनिटी बनाना पड़ेगा। तो फर्स्ट जीरो रिप्लेस बाय, तो इसको जीरो को सब बाकी सबको जीरो बनाना है और एस वन किससे रिप्लेस हो जाएगा, एक्स टू से, ठीक है। तो नया टेबल बनेगा, नया टेबल बना के देखते हैं। तो आर वन जो है, आर वन को हम क्या लिख रहे हैं, नया R one that is two by three से इंटू मल्टीप्लाई कर दिया। देखो यहाँ पर ये भी एलिमेंट वन बन गया ना, ठीक है। और आर टू जो है, आर टू को मैं चेंज कर रहा हूँ R two minus three by four of R one, ठीक है। तो देखो ये वाले एलिमेंट ये भी जीरो हो गया और एक एलिमेंट जीरो हो गया। इसके बाद एस वन एस टू ये सारी वैल्यूज़ तो आपने जो मैंने यहाँ पे ये ऑपरेटर लगाया है, कौन सा ऑपरेटर, ये वाला, ठीक है, R one equals to R one by two by three और R two equals to R two minus three by four R one, ठीक है। उस ऑपरेटर की हेल्प से ये पूरा का पूरा मैट्रिक्स जनरेट होगा, ठीक है। उसके बाद कर, फिर हमने बी आई भी निकाल लिया, उसके बाद सी जे निकाला, डेल्टा जे एज यूजुअल जैसा वहाँ निकाल रहे थे, उसके बाद डेल्टा जे आ गया, ठीक है। अब जेड जे और जे डेल्टा जे, ठीक है। देखो यहाँ पर माइनस टेन बाय थ्री आ गया, यदि माइनस आ गया मतलब ये अपना क्या हो गया, फिजिबल सॉल्यूशन आ गया। अब देखो यहाँ पर एक्स वन की वैल्यू अट्ठारह हो गई, एक्स टू की वैल्यू हो गई एट, ठीक है। देखते हैं कहाँ से आ रहा है ये, ये आ गया, ठीक है, ये वाली वैल्यू की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये मेरा एक्स वन एक्स टू की वैल्यू है एट और एक्स वन की वैल्यू है अठारह, ठीक है। तो ये यहाँ से आया है आपका सॉल्यूशन, ठीक है। तो इस एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू को उठा के अगेन हम जेड की वैल्यू में पुट करेंगे और S one S two again क्या हो गया आपके जीरो। मतलब मैंने S one S two starting में जो माने थे उन एस वन एस टू को अल्टीमेटली आपको क्या करना है, जीरो करना है और एक्स वन एक्स टू की वैल्यू निकालना है, ठीक है, जिससे आपको क्या मिलेगा, जेड की वैल्यू मिलेगा, ठीक है। और जहाँ पर भी आपका की रो या जो भी आपने जो यहाँ पे ये डेल्टा जे निकाला है ये नेगेटिव आ जाए, ठीक है, तब आपका ऑप्टिमम सॉल्यूशन निकल जाएगा। क्लियर है? तो so the value of delta J is negative and zero, so current solution is optimum. तो इसका करंट सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, मतलब जेड की वैल्यू थाउजेंड मेरे लिए ऑप्टिमम हो गई, मतलब इससे ना तो ज़्यादा हो सकती है ना कम हो सकती है, ठीक है। तो thank you for watching my video and wish you all the best for your exam. अच्छे से पढ़ते रहिए, तैयारी करती रहिए, करते रहिए और सारे डिस्ट्रैक्शन से एटलीस्ट कोशिश करिए कि आप सारे डिस्ट्रैक्शन से क्या हो सकें, दूर हो सकें, ठीक है। तो जैसे ही आप सारे डिस्ट्रैक्शन से दूर हो जाएंगे तो अपने आप सारी चीज़ें रिजॉल्व हो जाएगी अपने आप। क्लियर है? ठीक है। तो thank you very much and wish you all the best for your exam. Thank you.